नमस्कार, गूड मॉर्णिंग, असलाम अलेकूम, सस्रेकाल, मैं हूँ संदीबास को चली करते हैं कुछ काम की बात हूँ, बचलोग जहां तक इस वीडियो लेक्चर की बात ही, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे ना, तीन वर्ड की, तो मैंने आप लोग के ल स्टूडेंट हो, चाहिए वो किसी भी क्लास में पढ़ते हो, प्राइमरी लेबर की स्टूडेंट हो, तेंथ के हो या फिर 11 और 12 के हो, प्रीफेस एक ऐसा वर्ड है चोकी, जब भी हम अपने टेक्स्ट बुक को उपेन करते हैं, तो फॉस्ट फ्यू पेजेस पे ही मिलने इस से हमारी मुलाकात होती है, और इस वर्ड का मीनिंग जो निकल के आता है उसका मतलम निकलता है भूमी का लिखना, शुरुआत करना, अब मैं बताते रहूं कि इसका कैसे यूज कर सकते हैं, जब भी कोई बुक को लिखी जाती है, तो उस बुक लिखने के दौरान एक्स इस बुक में काफी पढ़ने से बच्चों को काफी फायदा पहुचने वाला है, तो वो अपने बात को, अपने फिलिंग्स को, अपने अनुभाव को क्या करता है लिखता है, और वो हमारे पहले few pages पे आके बन जाता है, और इस तरह से प्रीफेस त्यार हो जाता है, तो एक तो पहला तो यह क्या ना कि I rate the preface of the book, मैंने बुक के प्रीफेस को पढ़ा, it was very touching, और यह जो है ना काफी दिल को चू लेने वाला है, ठीके ना यह प्रीफेस जो है वो दिल को चू लेने वाला है, इस तरह से हम लोग इसको यूज कर सकते हैं, या फिर इसको इस तरह से कर सकते हैं कि इस बुक का प्रीफेस ना ऐसा लगता है कि कोई experience बैक्ती ने लिखा है, तो कुछ इस तरह से भी हम लोग इसको यूज करते हैं, अब रही बात जहां तक इसको अपने दिन चरिया में लाने का है, यानि कि इसको अपने day to day use में कैसे ला सकते हैं, बिलकुल बच से असलाम आलेकुम से सत्सिर्यकाल से good afternoon भी होता है कई बार, ठीक है, तो यह depend करता है कौन सा word को हम लोग यूज करते हैं, लिकिन हाँ, जब भी हम लोग कह सकते हैं, तो इस बात को हम लोग कह सकते हैं, कि we always preface our conversation with namaskar, good morning, असलाम आलेकुम, and सत्सिर्यकाल, ठीक है, इन सार हम लोग अपने conversation का यानि अपने बातचीत का प्रिफेस करते हैं, यानि की शुरुवात करते हैं, तो इस तरह से भी हम लोग इसको यूज कर सकते हैं, अब देखे, कुछ इस तरह से भी यूज कर सकते हैं, कि our defeat may be a preface to your victory, ठीक है, मतलब कि मेरा हार यानि आपके जीत का अब देखे, इस word को कई तरह से और भी यूज कर सकते हैं, यह तो हम किसी को encourage करने के लिए भी कह सकते हैं, इस तरह से, ठीक है, और इसको इस तरह से करते हैं, कि suppose मुझे कहीं पर भासन देना है, ठीक है, अपने school में, अपने college में, अपने office में, हमें एक speech देना है, हम कह सकत कुछ अलग अंदास से मैं इस चीज़ को प्रिफेस करना चाहता हूँ, यानि कि opening करना चाहता हूँ, शुरुवात करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि भारत माता की जय लगाखे, मैं अपने speech करना शुरुवात करूँ, इस तरह से हम लोग कह सकते हैं, फिर इसको इस त चले बचलो बात करते हैं, आप सेकेंड वर्ड के आंदर, सेकेंड वर्ड इस ओर्ड की बात है इस वर्ड का जो मीनिंग निकलता है आग्या, आदेश, हुक्म, क्रम में रखना, व्यवस्ता, मां के लिए भी इसको जो हम लोग यूज करते हैं, अब देखे जो है ये एक व जब हम मैत BAN आते होते हैं, बच्पन से हमें पता है, कि हमसे कहा जाता है कि इन सारे नमबर्स को अन Washer C वूट को ने इस वर्ड को पर्टिकुलर लोड को आडर को हमें अपने डे टू डे लाइफ में कई अलग तरह से भी यूज कर सकते हैं, जसे क्या my boss is given this order मेरे boss ने मुझे ये आदेश दिया है अब देखें दूसरा क्या है put these numbers in ascending order or descending order इस number को, इन सारे numbers को ascending order, यानि कि बढ़ते हुए करम में सजाए या फिर घरते हुए करम में सजाए हमें पता है, ascending का मतलब होता है बढ़ते हुए करम में, descending का मतलब होता है घरते हुए करम में, ठीक है तो इन सारे words को हमें क्या करना इन सारे numbers को हमें या तो ascending orders में सजाने के लिए कहा जाता है, जो कि हम बचपन से करते हाना है अपने class में, ठीक है अब इस तरह से कुछ और भी कर सकते है देखे क्या है न, कि लेट देर भी order in the classroom इसका मतलब जो होना सांती भी होता है order का मतलब जो होना सांती भी होता है चले क्या होता है कि व्यवस्था बनी रहे मतलब कि order थोई देर के लिए मैं बात करूँ कि अपने classroom में बहुत ज़्यादा तो हम कह सकते है कि मैं जब भी बात करूँगा जब यहाँ पे कुछ order आ जाए यानि कि मैं तब बात करूँगा जब यहाँ पे न, कुछ सांती आ जाए अक्सर हम लोग quote में भी सुनने को मिलता है जब भी हम लोग या फिल्मों में देखते हैं कि जब जब जो है वह order order इसका मतलब क्या होता न, इसका मतलब भी सेम होता है order मतलब सांती सांती इसका मतलब क्या हो गया सांती यानि कि order का एक और विनिंग निकल के आ जाता है that is सांती अब देखे इसको कुछ इस तरह से भी कर सकते हैं कि we have placed the order of the book मैंने बुक का न, order कर दिया है place कर दिया, order को न, place कर दिया है इस तरह से में हम लोग इसको use कर सकते हैं और जो है न, मतलब कि यह मांग हो गया अब देखे, I want 500 rupees in order to buy the book अब देखे, इस order के पहले न, in लग जाया और बाद में to लग जाया यानि कि in order to अब जब भी जो हमें in order to की बात का नहीं हो न तो इसका मतलब बन जाता है के लिए फिर से में बता देरो in order to का मतलब बन जाता है के लिए ठीके, अब जैसे हमें जो है न, किताब खरिता है उसके लिए न, हमें क्या चाहिए 500 rupees चाहिए तो I want 500 in order to buy a book एक किताब को खड़ने के लिए हमें क्या है 500 rupees की जरुवत है हम अपने ममी से, अपने पापा से कर सकते है कि I want 500 rupees in order to buy a book तो इस तरह से in order to को use कर सकते है इसका मतलब बन जाता है फिर से मैं बता देरो के लिए, अब देखिए क्या है आप अपने teacher के लिए अपने दोस्त के लिए हमेशा तयार है किसी बात पर उसके समर्थन में लड़ने के लिए आपका दोस्त वह आपका काफी अच्छा मित्र है काफी अच्छा friend है आप हमेशा उसको support करते है अगर वो कहीं पर कुछ उसकी बात कोई बुराई करती है कोई आदमी उसका जो बुराई करता है और आप जब उसको accept नहीं करते है तो आप कर सहते है कि he is I am always in fighting order for my friend मैं अपने दोस्त के लिए हमेशा fighting order में तयार हूँ उसको support करने के लिए I am always in fighting order for you मैं तुम्हारे लिए हमेशा लड़ाई करने के मुद्रा में आता हूँ इस तरह से भी कहा जाता है अब एक और word आजाता है that is out of order यह जब बात आजाना out of order यानि कि खराब order नहीं है out of order तो कह सकते हैं कि my laptop is out of order मेरा laptop जो है वो खराब पड़ा हुआ है अब इसी बात को दूसरे तरह से अब मेरा laptop जो है वो काम कर रहा है इसको हम लोग कैसे कर सकते है my laptop is in working order मेरा laptop जो है वो working order में है अब देखें बचलो order का मतला गुन यानि कि property गुन के रूप में भी आता है order का एक और मीनी निकलता है that is किसी आदमी का गुन ठीक है तो अब देखें क्या है he has courage of highest order मतलब उसके अंदर जो है उच्च कोटी का जो है वो क्या है सास है उसके अंदर जो है अगर मुझे करना वो बहुत ही सास ही बहुत ही कुछ कोटी का उसमें सास है तो क्या कर सकते है he has courage of highest order अब जो है अगला वर्ड जो है इस वर्ड को और को कुछ इस तरह से भी यूज कर सकते है कि first we must order our affairs in better first we must order our affairs better मतलब हमें अपने मामलों को बहता धंग से व्यवस्तित रखना चाहिए तो इस तरह से हम लोग एक simple looking word जो की हर दिन हमारे यूज में इसको कई अलग तरह से भी यूज कर सकते है तो चलिए बात करते हैं अगले वर्ड की अगला वर्ड जो है इस एक्सप्रेस तो बचल लोग एक्सप्रेस जहां तक यह वर्ड है इस वर्ड को यूज किया गया है जैसे एक्सप्रेस 33 अपन 5 इन मिक्स फ्रैक्शन इसे मिक्स फ्रैक्शन के रूप में आप एक्सप्रेस कीजिए कि इसी तर से एक्सप्रेसं 33.5 इन एक्सिमल इसे एक्सप्रेस के लिए यह बात भ दलन से कहा जा एक्स्प्रेस किया यानि कि थैंक्स जाहिर किया प्रकट किया ठीक है बिफोर लिविंग जाने के पहले हमें थैंक्स जो एक्स्प्रेस किया जैसे कोई बैक्ति आपको थैंक्यू बोल के चला गया ठीक है अब उस बैक्ति के बारे में आप किसी और से बात कर रहे हैं तो आप कर सकते हैं कि he expressed his thanks before leaving मतलब जाने के पहले वो इनसान जो है ना मेरे लिए क्या होला ना हमें thank you जो है thanks को express करके गया है ठीक है इस तरह से हम लोग use कर सकते हैं अब कुछ इस तरह से भी use कर सकते हैं express मतलब ब्यक्त करना कि he is unable to express himself in English I am unable to express myself in English मैं जो है ना अपने आपको इंग्लिस में express करने के लिए ना क्या होँ मैं असक्षम हूँ unable हूँ ठीक है इस तरह से भी कर सकते हैं कुछ इस तरह से भी use करते हैं express your thought feelings ideas wishes views opinion किसी भी तरह को हम लोग अपने व्यू को एक्सपेस कीजी या पिर अपने ओपीनियन को एक्सपेस कीजी तो इसको जो है ना हम बहुत अच्छे से कर सकते हैं कि express your thought, express your feelings, express your ideas, express your wishes, express your views, express your opinion अब express का जो है ना watch और को साफ साफ कहने कले ही कहते हैं मैं आपको बिल्कुल पश्ट तौर पर का रहा हूं कि आप मुझे जो है इसको यह तो इस तरह सकते हैं है कि यह तो की सकते हैं ूप तुक फो ति त्वान SCРИ पर इक्सप्रेसी टोल चो to touch my things, ठीक है, अब देखिए, आते हैं, कुछ और, express for use, जो है न, तीजी से किसी चीज़ के लिए भी कहते हैं, जैसे किसी तीजी, चु कम्पनी जो है न, कभी जो है बहुत fast services देती हैं, उस तरह के company के लिए भी न, क्या कह सकते हैं, express use कह सकते हैं, जैसे कैसे, it was his, the company is known for his express services, company is, जो है न, वो अपने express services के लिए जानी जाती है, ठीक है, अपने 30 services के लिए जानी जाती है, अब देखिए, कुछ इस तरह से भी use कर सकते हैं, it was his express wish, मतलब उसका जो है एक प्रत्यक्ष विस था, इच्छा थी, that you got the was, जो से वह से आपको जोने ये घड़ी मिल गई, ठीक है, अब देखिए, फिर से क्या है, इसको जोने बहुत ही अच्छे तरह से और भी हम लोग यूज कर सकते हैं, मैं आप से कह सकता हूं कि आप कि किसी अपने भाई से कह सकते हैं, अपने किसी जानने वाले से कहते हैं, कि आप में टालेंट है, go and express yourself, आप एक्जाम देने जा रहे हो, कोई बच्छा घवड़ा है, वो आप कह सकते हैं, you have talent, you have studied, ठीक है आप काफी मेहनत की हैं, आप काफी पढ़ाई की है, go and express yourself, जाहिए और अपने आपको express कीजिए, कोई बोलने में असक्चम है, वो बोल सकता है, आपको लगता है, वो बोल सकता है, आप बोल सकते है, you have talent, go and express yourself, ठीक है, और फाइनली जो है न, express को कुछ इस तरह से भी यूज कर सकते हैं, जैसी कि हम क्या किये न, कि orange लिए, या फिर क्या इनने grapes लिए और उससे ना juice निकाल लिए, तो हम कह सकते हैं, कि juice expressed from grapes, juice expressed from oranges, thank you बचलो,